सत्तारूढ़ अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस एएनसी और विपक्षी दलों के बीच एक ऐतिहासिक गठबंधन समझौते के बाद दक्षिण अफ्रीका की संसद ने सिरिल रामाफोसा को एक बार फिर देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना है। दक्षिण अफ्रीका की नई सरकार में रामफोसा की ANC, centre right Democratic Alliance DA और छोटी पार्टियां शामिल हैं। जीत के बाद दिए अपने भाषण में रामाफोसा ने नए गठबंधन की सराहना की। उन्होंने कहा कि मतदाताओं को उम्मीद है कि नेता हमारे देश में सभी की भलाई के लिए मिलकर काम करेंगे। यह समझौता भारी राजनीतिक नाटकों के बीच संपन्न हुआ। एनसी के महासचिव फिकीले मबालुला ने गठबंधन समझौते को एक उल्लेखनीय कदम बताया। रामाफोसा साल 2018-2018 में पहली बार दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के तौर पर चुने गए थे। उन्होंने सत्ता संघर्ष के बाद राष्ट्रपति और एएनसी नेता दोनों के रूप में जैकब जुमा की जगह ली थी। वो एक फिर राष्ट्रपति बनने में कामयाब रहे।